Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट करने जा रहे हैं यहाँ पे एक टॉपिक, अपना जो एक टॉपिक रह गया था जिसका नाम है proof of Huygens principle. Okay, Huygens principle, sorry proof of refraction है, Huygens प्रिंसिपल नहीं है। This is proof of refraction using Huygens principle. Okay, तो हमें यहाँ पर देखिए Huygens प्रिंसिपल को यूज़ करते हुए हमें refraction का प्रूफ हमें करना है। तो स्टार्ट करते हैं। इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं हाइगन के सिद्धांत के आधार पे अपवर्तन को सिद्ध करना। ओके, तो हिंदी में भी लिख लीजिए, Huygens के सिद्धांत के आधार पर अपवर्तन को सिद्ध करना, प्रकाश का अपवर्तन सिद्ध करना, ठीक है ना। थोड़ा सा ये डेरिवेशन आपको हाई लेवल पे है, थोड़ा सा तो प्रॉब्लम करता है समझने में। आइए इसको समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले करना क्या आपको, आपको यहाँ पर एक सरफेस ले लीजिए। ये देखिए आपने एक सरफेस बना ली है। ओके, और ये कैसी सरफेस है? ये ट्रांसपेरेंट सरफेस है, यानी कि पारदर्शी कोई सतह है। ओके, अब यहाँ पर मान लीजिए कोई इंसिडेंट रे यहाँ पे आपतित हो रही है। ये आपकी इंसिडेंट रे क्या हो गई है? आपतित हो गई है। तो इंसिडेंट रे आपतित होने के बाद सबसे पहले आप क्या काम कीजिए कि एक तल पर लंबवत नॉर्मल बना लीजिए। तो ये आपने तल पर लंबवत है, क्या है, नॉर्मल बना लिया है। ओके, ये एंगल कितना है? आई है। आप सभी को पता है कि इंसिडेंट रे पर जो वेव फ्रंट हुआ करता है, वेव फ्रंट यानी कि क्या बोलते हैं इसको आप लोग, तरंगाग्र, क्या होता है, 90 डिग्री पर एंगल पर तरंगाग्र हुआ करता है। तो ये आपने क्या बना दिया है, ये तरंगाग्र है। ओके, ये वेव फ्रंट नंबर वन है। तो ये जो एंगल टोटल होगा कितने डिग्री होगा, 90। तो अगर ये आई है तो ये वाला एंगल कितना बन जाएगा, ओके, किस एंगल की मैं बात कर रहा हूँ, ये एंगल, ये एंगल बन जाएगा 90 माइनस का आई। ओके, और देखिए ये जो है परपेंडिकुलर है इस पर, कौन, ये नॉर्मल, ठीक है ना, रेड पेन से मैं बता देता हूँ। देखिए ये जो नॉर्मल है, ये नॉर्मल जो है वो क्या है, इस पर परपेंडिकुलर है। तो अगर ये 90 माइनस आई है तो इसको ऑल टोटल 90 होने के लिए इसे कितना होना पड़ेगा, आई। मतलब ये एंगल जो हमारा है यहाँ पर, ये एंगल कितना बन रहा है, आई बन रहा है। ओके, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखिए क्योंकि हम refraction पढ़ रहे हैं, आपको पता है कि refraction में रे जो आती है वो मान लीजिए ऊपर इसकी स्पीड कितनी है, we one है। ओके, या अगर एयर होगी तो इसको we one को आप सी भी बोल सकते हो, स्पीड ऑफ लाइट। और अंदर जा करके ये जो रे होगी अंदर जा करके क्या हो जाती है, झुक जाती है। ओके, अभिलंब से झुक जाएगी। तो मान लीजिए फाइनली रे ये चली गई है। ओके, थोड़ा सा डायग्राम यस, ये रे आपके पास आ चुकी है, ओके, और ये एंगल कितना है अपने पास में आर, ओके, refraction एंगल कितना है आर। बहुत बढ़िया। अब देखिए यहाँ तक ये रे जो आई है, अब ये एंगल पता चल गया आपको, ये आई है, ये 90 माइनस आई है, इधर वाला पार्ट हो चुका है। अब आपको दूसरे सरफेस पे जो है एक रेस को और भेजना है, ठीक है ना, एक रे को आपको दूसरे सरफेस पे और भेजना है। ये देखिए, तो यदि मेरे पास एक रे और आ रही है, कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पे आपतित कीजिए, ओके, और इस वेव फ्रंट को बढ़ा दीजिए जिससे कि आपको इसकी मैकेनिज्म, इसकी प्रोसेस जो है समझ में आए। ये आपने वेव फ्रंट बढ़ा दिया। ये देखिए, ये दूसरी आपतित किरण है, ये पहली आपतित किरण थी, ये दूसरी आपतित किरण है, और ये देखिए इस पर वेव फ्रंट पे आ रही है। तो अब क्या होगा, अब इसके बाद देखिए ये किस तरीके से रिफ्रैक्ट होगी। अब आपको रिफ्रैक्शन देखना है और ये रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट बनाना है, इस पर देखना है इसको रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट कैसे बनेगा। देखो ये रिफ्रैक्टेड रे है, मतलब कि अपवर्तित किरण है, और अपवर्तित किरण जो है, इस अपवर्तित किरण का वेव फ्रंट किस प्रकार से जाएगा। देखो आपको पता नहीं कि लंबवत हुआ करता है, अपवर्तित किरण का वेव फ्रंट जो होता है अपवर्तित किरण के क्या हुआ करता है, लंबवत हुआ करता है, ठीक है ना। तो ये देखिए यहाँ पर ये वेव फ्रंट कुछ इस तरीके से जाएगा, ओके, ये इस तरीके से जाएगा। अगेन ठीक है, यहाँ पर ये वेव फ्रंट कुछ इस तरीके से जाएगा। अब ये देखिए, अब आपके पास में ये एंगल are है, आपको ये पता लगाना है कि ये वाला एंगल कितने का है, ये वाला एंगल जो आपके पास में है, ये वाला एंगल कितने का है, केवल आपको ये पता लगाना है। देखो ये एंगल कितना है आपके पास में, 90 है, ओके। तो ये वाला जो एंगल आपके पास में हो जाएगा, ये वाला एंगल ये कितना हो जाएगा, देखो ध्यान से, देखो यहाँ से लेकर के यहाँ पूरा कितना था, 90 था, क्योंकि ये अभिलंब जो है इसको नॉर्मल कह रहे हो, ये क्या है, लंबवत है, ओके। नॉर्मल को मैंने रेड कलर से दिया है, ओके, तो नॉर्मल को मैंने किस कलर से दिया, रेड कलर से। तो एक मिनट, एक मिनट, मैं इसको ये नॉर्मल बना लेता हूँ, ठीक है ना। तो ये नॉर्मल है यहाँ पे, ये 90 डिग्री पे है, ठीक है ना। तो ये अपने पास में कितना है, ये अपने पास में 90 डिग्री है, क्लियर है। ये आर है, तो ये वाला जो पोर्शन होगा ये कितना होगा, 90 माइनस are. तो एंगल सम प्रॉपर्टी यानी त्रिभुजों के योग से इसको कितना होना पड़ेगा, आर होना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो यदि आपको यहाँ पर नॉर्मल बनाना है तो आप बना दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, ओके। ये एंगल भी कितना होगा, आई होगा, क्लियर है, यस। और यहाँ से फिर से ये जो तरंग होगी, ये जो किरण आ रही है, फिर से अपवर्तित हो जाएगी, बट हमारा अब यहाँ से डायग्राम से पूरा का पूरा काम हो जाना है, जितना हमें बनाना था वो हमने बना लिया है, हमें सारी चीज़ें मिल चुकी हैं। इस पॉइंट को ए मान लीजिए, ओके, ये जो पॉइंट है आपका इसे ए मान लीजिए और ये जो पॉइंट है आपका इसे क्या मान लीजिए आप, बी मान लीजिए। सारा कुछ हो चुका है। अब हमें लिखना है प्रकाश के अपवर्तन के लिए sine I upon sine R. तो दो ट्रायंगल सेलेक्ट करिए, इसका नाम मान लो आप पी मान लो और इसका नाम मान लो आप क्यू मान लो, ठीक है ना। तो दो ट्रायंगल आपने बना लिए हैं और पॉइंट पी और क्यू। अब हमें निकलना है किसका समीकरण इसमें लिए, इसके लिए हमें आ, लिखते हैं समीकरण बनाना है sine I upon sine R. तो सबसे पहले मैं साइन आई देखता हूँ। देखो भाई साइन आई क्या बनेगा, तो साइन आई इक्वल टू होता है क्या, देखो इस एंगल के लिए, इस वाले कोण के लिए आई आप निकालेंगे, इस कोण के लिए। तो sine I is equal to होता है perpendicular upon hypotenuse, okay, perpendicular upon hypotenuse. तो ये देखो भाई साहब, ये आपके पास में ये जो तरंग है P से लेके B जा रही है, तो sine I equal to P B, लंब ये हो गया बटे हाइपोटेनस यानी कि कर्ण कितना हो जाएगा ए बी। अब पी बी क्या है, पी बी मतलब बाहरी माध्यम में प्रकाश की वेग है, पी बी जो है रास्ता है मतलब दूरी है, ओके। और ये मान लो कितने समय तक चल रहा है, टी समय तक चल रहा है, ओके। तो ऊपर दूरी बराबर कितना होता है, दूरी बराबर होता है वेग गुणे समय। तो हालाँकि सरल रेखा है तो वेग कह लो या आप स्पीड कह लो, चाल कह लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो v one into T upon में कितना हो गया अपने पास में, अपॉन में हो गया ये ए बी, बिल्कुल सही है। अब साइन are का व्यंजक लिखो, तो साइन आर इक्वल्स टू, देखो एक चीज समझो आप, साइन are इस कोण आर के लिए, इस कोण आर के लिए जो है, इस कोण आर के लिए जो है, हम्म, यहाँ पर साइन आर इक्वल टू इस कोण के लिए लंब बटे कर्ण। तो इस कोण के लिए देखिए लंब क्या बन रहा है, ये बन रहा है। ये माध्यम के बाहर की स्पीड कितनी थी, we one थी, परंतु माध्यम के अंदर किस स्पीड से आएगी, we to speed से आएगा। तो ये क्या बन जाएगा, ए क्यू, ओके, ए से लेके क्यू अपॉन कितना है, कर्ण कितना है अपने अपने पास में, ए बी बन गया, ठीक है ना। सो, कितना हो जाएगा, देखो ये ये अपने पास में इसका ये दूरी कितनी होगी, ये दूरी होगी we one into T. अब आप बोलोगे सर दोनों में आपने समय समान लिया है, बिल्कुल समय समान लेना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि दो लगातार तरंगाग्र के बीच में जो समय लगता है तरंगों को पहुँचने का वो बिल्कुल समान हुआ करता है। तो देखो ये पहला तरंगाग्र है और ये दूसरा तरंगाग्र जा रहा है, एक ऊपर है और एक नीचे है, ओके। ऊपर वाले का नाम एपी है, पहला तरंगाग्र एपी है और नीचे वाला तरंगाग्र क्या है, क्यूबी है। तो दोनों तरंगाग्र में जो समय लगेगा इसको भी उतना ही समय लगेगा, इसको भी उतना ही समय लगेगा, बस फर्क क्या है, ये हवा में है तो इसकी चाल ज़्यादा रहेगी प्रकाश की, इसलिए यहाँ पे रास्ता लंबाई जो रहेगी ज़्यादा रहेगी और यहाँ पे रास्ते की लंबाई क्या रहेगी, कम रहेगी। तो यहाँ पर दूरी क्या बन जाएगी, वी टू टी, मैंने वी वन टी लिख दिया सॉरी, इसको क्या कर लो वी टू टी, ओके। दूरी ये हो गई ऊपर की वी टू टी अपॉन कितना है, ए बी है। चलो बहुत बढ़िया, तो आप इसको भाग दे दीजिए, okay, sine I upon sine R.
इक्वल टू कितना हो गया देखो, V one T upon A B divided by V two T divided by A B. A B से ए बी कैंसिल कर दीजिए, कितना आ गया V one T divide by V two T. T से टी भी कैंसिल हो गया, answer V one upon V two. और आपको पता है कि sine I upon sine R equal to V one upon V two. Okay, इसको क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं माध्यम का अपवर्तनांक। ओके, किसका, फर्स्ट माध्यम के रिस्पेक्ट में सेकंड माध्यम का अपवर्तनांक। तो यही हमको प्रूफ करना था और हमारा प्रूफ हो चुका है one mu two is equal to V one upon V two, ठीक है ना। और यदि आप देखिए पहला माध्यम अगर आप ले लें हवा, ओके, यदि आपका पहला माध्यम, पहला माध्यम वायु या निर्वात हो, अगर आपका पहला माध्यम वायु या निर्वात होगा, ओके, तो V1 जो है प्रकाश का वेग क्या हो जाएगा, c हो जाएगा, है ना। प्रकाश का वेग जो होता है c हो जाएगा। तो आपके पास में sine I upon sine R equal to कितना हो जाएगा, c upon v। दूसरे माध्यम में जो है स्पीड आपने v मान ली है, and c upon v equal to कितना होता है, वन म्यू टू। इसी को हम क्या बोलते हैं, म्यू बोलते हैं, अपवर्तनांक। तो यहाँ से प्रूफ हो चुका है, ओके, यहाँ से ये क्या हो चुका है, प्रूव हो चुका है कि साइन आई और ये क्या कौन सा नियम है, ये स्नेल का नियम है, जिसको हम द्वितीय नियम बोला करते हैं, जिसको हम द्वितीय नियम बोला करते हैं कि इसका जो अनुपात हुआ करता है साइन आई साइन are में एक फिक्स अनुपात होता है जो कि माध्यम के अपवर्तनांक के बराबर हुआ करता है। तो दोस्तों ये आपका पूरा का पूरा डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। ओके, किस चीज़ का डेरिवेशन है अपना, ये डेरिवेशन है हमारा proof of the refraction using Huygens principle, मतलब हाइगन के सिद्धांत के आधार पर हमें यहाँ पर प्रूफ किया है। क्या प्रूफ कर दिया हमने हाइगन के सिद्धांत के आधार पर, हमने अपवर्तन प्रूफ कर दिया है। इसके पहले हमने हाइगन के सिद्धांत के आधार पर, ए, हमने प्रूफ किया था क्या, अम, हाइगन के सिद्धांत के आधार पर इसके पहले हमने, ए, परावर्तन भी प्रूफ किया था, परंतु ये आपका क्या है, ये आपका अपवर्तन है। ठीक है, डन। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चंस को करते हैं। I hope कि आपको ये बहुत बढ़िया से समझ में आया होगा। इसकी बार-बार तैयारी करिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है। ओके, ओके डन। ये इसका फुल व्यू है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए अच्छे तरीके से, जिससे कि आपको क्लियरली समझ में आ जाए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।